Hello friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं पालक पनीर की सब्ज़ी, जो कि खाने में टेस्टी लगती है और हेल्दी भी होती है। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम एक भगोना लेंगे और उसमें पानी डाल देंगे और उसको गर्म कर लेंगे। तो ये मैंने गर्म कर लिया था पानी और अब मैं इसमें धुला हुआ और साफ़ किया हुआ पालक डाल दूँगी और इसको हम उबाल लेंगे दो तीन मिनट के लिए। तो ये हमारे दो तीन मिनट हो चुके हैं और हमारा पालक उबल चुका है, पक चुका है। देखिए, हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, इसे हल्का पकाना है जिससे इसका कलर ऐसे कैसे ही बना रहे ग्रीन। तो इस तरीके से हमें इसको पका लेना है दो से या दो से तीन मिनट के बीच में। और अब मैंने इसको इस तरीके से ठंडा कर दिया है, इसमें ठंडा पानी डालकर, और इसको मैं मिक्सर जार में पीस लूँगी। तो इस तरीके से हम इसमें डाल लेंगे और उसके बाद हम इसको ग्राइंड कर लेंगे। पालक को मैंने ग्राइंड कर लिया है, देखिए कितना अच्छा कलर आया है। तो अब हम एक ऑयल लेंगे पेन में और इसको गरम कर लेंगे एक बड़ी चम्मच। और अब मैं इसमें एक छोटी चम्मच जीरा डाल दूंगी और उसको हल्का चटकने देंगे। उसके बाद हम इसमें प्याज डाल देंगे, बड़े बड़े पीसेज में कट किए हुए इस तरीके से। और मैंने चार प्याज लिए थे, तो इनको हम हल्का कलर चेंज होने तक सेक लेंगे। हमें इनको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। और साथ में ही हम कुछ अदरक के टुकड़े, हरी मिर्ची और लहसुन की कलियां, उनको भी साथ में ही सेक लेंगे। ये ऑप्शनल है, यदि लहसुन आप पसंद करते हो तो डालो, नहीं करते हो तो मत डालो। तो इनको मैं लगभग दो मिनट के लिए सेक लूँगी इसी तरीके से कंटिन्यू चलाते हुए। और हमें कम आंच पर इनको सेकना है। उसके बाद ये सिक चुके हैं, तो अब मैं इसमें टमाटर डाल दूँगी और इनको भी हम, इनको हमें कम टाइम के लिए सेकना है क्योंकि ये जल्दी गल जाएंगे। तो इनको हमें एक मिनट के लिए ही सेकना है इसी तरीके से। देखिए, ये मैंने पका लिए थोड़ी देर ढककर, तो ये हमारे टमाटर भी गल चुके हैं। अब हम इन दोनों चीज़ों को साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए, फिर इससे हम ग्रेवी बनाएंगे।
ये ठंडी हो चुकी है, मैं उसी मिक्सर जार में इनको, इनसे पेस्ट बनाऊंगी। तो ये देखिए ठंडा हो चुका है, मैं इसमें डाल दूंगी और उसके बाद हम इसको ग्राइंड कर लेंगे और इससे एक अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। और इस तरीके से जब हम पेस्ट बनाते हैं तो सब्जी का टेस्ट कुछ अलग ही आता है और टेस्टी सब्जी बनकर तैयार होती है। तो देखिए ये मैंने इसका पेस्ट बना लिया है और अब हम इससे पालक पनीर की सब्जी बनाना शुरू करते हैं। ये मैंने सारे मसाले ये तैयार कर लिए। तो ये मैंने ऑयल लिया है एक चम्मच और एक चम्मच हम इसमें जीरा डाल देंगे फिर से। ये हमारा जीरा हल्का पक चुका है। तो अब हम इसमें एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि मैंने हरी मिर्ची और डाल दी थी तो हम मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं। और एक छोटी चम्मच नमक, नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हो, कम या ज़्यादा। और वन बाय फोर छोटी चम्मच गरम मसाला। तो इसको हम हल्का सा सेक लेंगे, भून लेंगे हमें। और गैस का फ्लेम हमें बिल्कुल कम रखना है, नहीं तो मसाले जल जाएंगे। तो ये हमारे सीख चुके हैं। अब मैं इसमें ग्रेवी डाल दूंगी, जो पेस्ट बनाया था मैंने प्याज का और टमाटर का। और साथ में ही हम ये पालक की ग्रेवी भी डाल देंगे, जो मैंने पालक पीस कर रखा था। देखिए कितना अच्छा कलर आया है पालक का। तो इसे हमें कम पकाना है, जिससे सेम ऐसा ही कलर आए। और इस तरीके से मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। देखिए ये हमने मिक्स कर लिया है, ये हमारा हल्का पक चुका है। अब मैं इसमें मलाई डाल दूँगी। ये ताज़ा मलाई है, दूध से निकली हुई मलाई। आप कोई क्रीम भी डाल सकते हो अमूल की। तो इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँ। इस, इससे हमारी पालक पनीर की सब्ज़ी का टेस्ट दुगना हो जाता है। तो ये मैंने अच्छे से मिक्स कर ली है। और अब हम इसमें जो मैंने पनीर लिया था, इसको मैंने अच्छे से धोकर साफ कर लिया और पीसेज में कट कर लिया, इसको डाल देंगे इस तरीके से। मैंने सारे पनीर को ग्रेवी में डाल दिया है, देखिए। और अब हम इसको 10 मिनट के लिए और पका लेंगे। तो ये मैंने पका लिया है। तो यदि फ्रेंड्स आपको मेरी पालक पनीर की सब्ज़ी बनाने की रेसिपी पसंद आई हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बेल आइकन के साथ, और मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना। Thank you.